हेलो फ्रेंड्स नमस्कार और स्वाक्थ है आपका आपके फेबरिट यूट्यूब चैनल एंड फेस्बूक पेज धिमान राजे धिमान में फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम सोल्व करेंगे डिटर्मिनेंट के कुछ क्वेस्चन्स डिटर्मिनेंट की प्रोपर्टीज के साथ मैंने इसे पहले भी matrices and determinant के उपर कुछ वीडियो बनाई हुई है आप चाहें तो वो वीडियो दे सकते हैं उनकी मैंने एक playlist अलग से बनाई हुई है आज के question में मैंने जो most important step है वो अलग से mention किये हुए है तो आएए सुरू करते हैं आज की वीडियो हमारा पहला question है if a, b and c are real number and determinant value of b plus c c plus a, a plus b, c plus a, a plus b, b plus c and a plus b, b plus c, c plus a equal to 0 then so that either a plus b plus equal to 0 or a, b and c are equal तो इस question को prove करने के लिए हमने क्या करना है इस determinant को जैसे हम solve करते हैं बैसे ही solve करना है मतलब जैसे determinant को हम with the help of properties solve करते हैं हमें first column है one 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 चाहिए और अगर one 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 मिल गया फिर हम किनी दो रो को minus करके हम zero zero ला सकते हैं किनी दो रो के उपर तो बैसे फिर हमें यह solve करना आसान हो जाएगा सबसे पहले हम क्या करेंगे column number one में column number two and three को add कर देंगे तो क्या आएगा हमारे पास column number one में इन सब को add करेंगे तो B प्लस C फिर C प्लस A फिर A प्लस B अब यहां से C प्लस A उसके बाद A प्लस B यहां से B प्लस C अब यहां देखिए A प्लस B फिर B प्लस C है और आगे है C प्लस A अब देखिए यह तो बन गए हमारा column number one और two and three adjectives रहेंगे तो उनको ऐसे ही लिख देना है आप देखिए यहां पर B प्लस C इसको जब add करेंगे तो यह क्या मिलेगा यहां से B, B, A, A, C, C यहां पर भी A, A, B, B, C, C मतलब पहले column में दोनों जगा 2A प्लस 2B प्लस 2C है दूसरी row में भी पहले column में सब जगा ऐसे अब ऐसे लिखेंगे बाकी यह दोनों add जिटीज लिख देंगे अब यहां पर देखेंगे यह पहले column में है तो यह हमने common ले लेना है taking common 2 into A प्लस B प्लस C तो हमारे पास यहां मिलेगा 2 into A प्लस B प्लस C और पहले column में 1, 1, 1 बचेगा और दूसरा और तीसरा column as it is रहेंगे और किसी भी determinant में जब पहले column में 1, 1 आ जाता है तो हम यहां पर और यहां पर 0, 0 ला सकते हैं कैसे हम operation करेंगे R2 माइनस R1 एंड R3 माइनस R1 जिससे क्या होगा यहां पर और यहां पर 0 आ जाएगा तो बग की एजिटिज रहेगा यह 2 एजिटिज अब देखेंगे 2nd और 3rd row चेंज होगी 1st row एजिटिज रहेगी तो 1-1 0 R2 माइनस R1 1-1 0 फिर A प्लस B माइनस देखिए यहां से क्या मिलेगा A प्लस B माइनस C माइनस A A प्लस B माइनस C माइनस A तो A A खत्म हो जाएगा हमें मिलेगा B माइनस C यहां से क्या मिलेगा B प्लस C माइनस A माइनस B तो यहां देखिए B, B खत्म हो जाएगा C माइनस A बचेगा इसी तरह से यहां पर 3rd row मैंनस 1st row 1 माइनस 1, 0 मिलेगा फिर B प्लस C माइनस माइनस C प्लस A, तो माइनस C माइनस A हो जाएगा, C, C cancel हमें मिलेगा B माइनस A यहां से देखेंगे C प्लस A माइनस A, B A माइनस B, तो यहां A, A खत्म हो जाएगा, हमें मिलेगा C माइनस B अब हम इसको expand कर सकते हैं expanding along C1 1st column से expand कर सकते हैं, तो हमें क्या मिलेगा 2 into A प्लस B प्लस C अब देखिए, यहां 0, 0 है तो यहां 1 और फिर यही बचेगा हमारे पास ऐसे यह और यह तो यह determinant बचेगा B माइनस C C माइनस A B माइनस A C माइनस B और बाद में जब यहां से 0, यहां से 0 तो 0 ही मिलेगा, आगे calculate नहीं होगा, 0 value आएगे अब इसको solve करेंगे तो यह मिलेगा हमें 2 into A प्लस B प्लस C इन दोनों को cross multiplication ऐसे determinant 2 by 2 का कैसे solve करते हैं तो यह मिलेगा हमें B माइनस C into C माइनस B C माइनस B फिर माइनस C माइनस A फिर into B माइनस A अब इसके बाद देखिए यहां पर इनको multiply करेंगे यह है B माइनस C यह है C माइनस B तो यहां से मैं minus common ले लेता हूँ तो यह मिल जाएगा B माइनस C और यह भी B माइनस C है तो B माइनस C माइनस common लेने से B माइनस C whole square और यहां पर C माइनस A यहां B माइनस A तो इसको multiply कर देंगे अब यहां multiply कर देते हैं तो C से B माइनस A को multiply होगा तो यहां मिलेगा हमें C B फिर C से A को multiply होगा minus minus plus तो यह मिलेगा CA, अब minus into minus plus A, फिर B को multiply होगा, तो यह मिलेगा हमें AB, फिर यहाँ, यह minus A है, और यहाँ से plus A, तो यह मिलेगा minus A square. अब इसके बाद देखिए, यहाँ पर हम क्या करेंगे, 2 A plus B plus C, यह बाहर है, एज इज रहेगा, यह minus common ले लेंगे हम हर जगा, minus common लेके यहाँ बाहर लिख देंगे, तो यहाँ plus रहेगा, यह plus, यह minus, यह minus, यह plus हो जाएगा, अब इसका whole square लिख देंगे, तो यह मिलेगा, CB और BC A की बात है, तो BC, यहाँ minus CA, यहाँ minus AB और यहाँ plus A square, अब यहाँ पर देखिएगे, minus 2 PC plus BC, तो जब हम इन दोनों कोई कठा करेंगे, तो हमें यहाँ से, इन दोनों से मिलेगा, minus BC, ऐसे, अब इस 2 के साथ हम अंदर multiply कर देंगे, अगले step में, तो मैं यहाँ से इस 2 क हटा देता हूँ, minus बाहर रहेगा, तो यह मिलेगा हमें 2, यहाँ से C square है, तो यह मिलेगा 2C square, यह BC है, तो minus 2BC, यहाँ minus 2C है, तो यह मिलेगा हमें minus 2BC, ऐसे ही, यहाँ पर भी minus 2, ऐसे, और यह plus A square है, तो यह मिलेगा plus 2A square, यह 2 मैंने अंदर multiply कर दिया, अब देखिए, य यही सबसे important step है most important step और यह याद रखना है यहाँ पर two b square two c square two a square हम इसको break करेंगे b square plus b square c square plus c square a square plus a square तो हमारे पास यह मिलेगा minus a plus b plus c edge रहेगा और इसको b square plus c square मैं एक b square plus एक b square यहां लिखता हूँ एक बाद मैं तो यहाँ पर b c किसके साथ है यह b c इसके साथ रख देता हूँ अब उसके बाद c a है तो मैंने क्या करना है यहाँ पर a square a square एक a square यहाँ से लिख दूँगा ऐसे फिर एक c square इससे यहाँ पर और minus two c a ऐसे अब यहाँ पर देखेंगे two a b minus का तो एक a हमारे पास इसका बचा हुआ है अभी a square और एक b square यहां से बचा हुआ है तो यह b square आ गया और यह minus two a b हमने क्या क्या इस two b square को break किया एक यहां पर लिखा और एक लिखा यहां पर इस two square को break या एक C यहां लिखा एक यहां लिखा इस A square को break या एक यहां लिखा एक यहां लिखा अब किस किस के साथ लिखा B, C तो यहां B, C है A, C तो यहां A, C है A, B तो यहां A, B है और इन तीनों को इकठा करेंगे हम तीन-तीन को इकठा करेंगे ऐसे और ये बनेगा B-C whole square ये बनेगा A-C whole square और ये मिलेगा A-B whole square तो यहां लिख देता हूँ मैं माइनस A प्लस B प्लस C बहार एड़िटीज रहेगा और अंदर मिलेगा B-C whole square plus A-C whole square plus A-B whole square अब देखिए यहां पर क्या है ये है product of two terms और ये कितना दिया है डेल्टा ये दिया है हमें 0 के बराबर और product of two terms 0 तब ही हो सकता है आइदर first term 0 के बराबर होगी that is A plus B plus C और second term 0 के बराबर होगी मतलब B-C whole square plus A-C whole square plus A-B whole square ये 0 के बराबर अब ये तो 0 के बराबर है लेकिन इससे हमें क्या मिलेगा ये है sum of square of three number 0 के बराबर और जब किन तीन नमबर का square जैसे X square plus Y square plus Z square हो और ये अगर 0 के बराबर हो तो एक ही condition के उपर 0 के बराबर हो सकते हैं अगर X, Y, Z तीनों बराबर हो और वो 0 के बराबर होंगे X, Y, Z बेसक negative नमबर हो उसके बावजूद भी जब square करेंगे इसका तो positive होगा और positive नमबर का जब sum करेंगे तो वो 0 के बराबर नहीं होगा इसका मतलब एक ही condition बचती है X, Y, Z को बराबर और 0 के बराबर होने में तो X, Y, Z 0 के बराबर होंगे और 0 ही होंगे इसका मतलब यहां से देखिए यहां से क्या मतलब हो इसका B-C 0 के बराबर A-C यह भी 0 के बराबर and A-B यह भी 0 के बराबर हुआ तो यहां से B, C के बराबर, यहां से A, C के बराबर, और यहां से A, B के बराबर, तो देखिए इन तीनों को जब combine करेंगे, तो A, B के बराबर, B, C के बराबर, और C, A के बराबर, और यही हमने prove करना था, A plus B plus C equal to 0, या फिर A equal to B equal to C. हमारा अगला question है, if A, B and C are positive and unequals, then so that determinant A, B, C, B, C, A, C, A, B is negative. और friends, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक बास share करना चाहता हूँ, कि आप, आपका कोई साथी, या आपका कोई रिस्तेदार किसी competition की तयारी कर रहा है, तो उसके लिए हमारा channel है exam cracker, जिसमें आपको GK related material, reasoning की short और simple explanation, तथा मैं इसके short trick के साथ video मिलेंगी, आप इस channel को जुरूर विजिट करें, channel का link मैंने description box में दिया है, आप आगे बज़ेंगे. ही करेंगे, determinant property से हम पहले column में 111 लाएंगे, क्यूंकि ये भी एक cyclic rotation में move कर रहा है, A के बद B है, B के बद C, B के बद C है, C के बद A, C के बद A है, A के बद B, तो हम क्या करेंगे, इन तीनों column को add करके column number 1 में लिख देंगे, इस तरह से, C1 plus C2 plus C3, तो हमें क्या मिलेगा यहां से? A plus B plus C, पहले column में मिलेगा, A plus B plus C, दूसरे में मिलेगा, B plus C plus A, यहां पर तीसरी row में मिलेगा, C plus A plus B, और दूसरा और तीसरा column एजिटीज रहेगा, B, C, A, फिर C, A, B, आप देखिए, यहां पर, A, B, C, B, C, A, C, A, B, यह तीनों एक जैसे नमबर हैं, तो इनको हमने common ले लेना है, taking common, A plus B plus C, from C1, और जब हम first column से इसको common लेंगे, तो हम बाहर लिख देंगे इसको, A plus B plus C को, और हमें क्या मिलेगा first column है, 1, 1, 1, और second और third as it is रहेंगे, इस तरह से, अब जिस भी question में इस तरह से determinant मिलता है, हम क्या करते हैं, यहां और यहां 0 ले आते हैं, कैसे, इस row से इसको minus करके, इस row से इसको minus करके, तो हम यहां पर operation लगाएंगे, R2 minus R1 and R3 minus R1, जिससे हमारी first row as it is रहेगी, second और third change हो जाएगी, तो देखिए, यहां पर, A plus B plus C बाहर as it is रहेगा, first row, 1, B, C, as it is, अब R2 minus R1, इससे यह minus करना है, तो result यहां लिखना है, 1 minus 1, 0, C minus B, यहां पर C minus B आएगा, A minus C, क्योंकि इससे यह minus कर रहे हैं, तो A minus C, अब तीसरी row में, 1 minus 1, फिर 0, A minus B, क्योंकि R3 minus R बन कर रहे हैं, तो B minus C आएगा last में, ऐसे, अब यहां 0 आगया, यहां 0 आगया, अब हम इसको expand कर सकते हैं, along C1, expanding along column number 1, उससे क्या मिलेगा हमें, जब expand कर देंगे, तो A plus B plus C बाहर रहेगा, और 1 into A और यह, eliminate हो जाएगा, हमें सिर्फ determinant value यही मिलेगी, C minus B, A minus B, A minus C, B minus C, और जब इसको solve करेंगे, तो हमें मिलेगा, B plus C plus A, और यहां से, देखिए, 2 by 2 का determinant ऐसे solve होता है, C minus B, B minus C, C minus B, B minus C, फिर, minus, यहां A minus C, यहां A minus B, A minus C, A minus B, और जब इसको expand करेंगे, तब हमें क्या मिलेगा, देखिए, A plus B plus C, और यहां से इसको multiply करेंगे, तो यहां C minus B, यहां से मैं minus common ले लूँ, तो यहां मिलेगा मिलेगा, C minus B, ऐसे, तो यह C minus B whole square हो जाएगा, इसको multiply कर देता हूँ, तो minus से multiply करना है इसको पहले, तो यह मिलेगा हमें C minus A, अब C से इसको multiply करता हूँ, ऐसे C A, फिर C B minus C B, minus A से A को, minus A square, फिर minus A से B को, minus into minus plus A B, अब मैं अगले step मैं इस minus को भी multiply कर देता हूँ, अदर, ऐसे, A plus B plus C, और यहां से मुझे मिलेगा, minus A, C square, plus B square, minus 2 B C, plus C A, minus C B, minus A square, plus A B, और जब इस minus के साथ multiply करता हूँ, तो यह minus, यह plus है, यह minus बन जाएगा, यह minus है, यह भी plus बन जाएगा, तो हमें ऐसे मिलेगा, अब देखिए, minus A square, minus B square, minus C square, तो minus A square, minus B square, minus C square, यह 2 B C, और यहां पर minus B C, इन दोनों को इकठा किया जाएगा शकता है, तो यहां से हमें plus B C ही मिलेगा, तो यह भी खत्म हो गया, यहां से बचेगा C A, और यहां से बचेगा A B, हमने minus multiply कर दिया, अब आएगा सबसे most important step, most important step, जैसे हमने पिछले question में किया था, तो यहां पर minus A square, minus B square, minus C square है, हम यहां से minus कॉमा ले लेंगे, और 2 से multiply कर देंगे, देखिए, ऐसे, minus half, और A plus B plus C, जब minus बाहर लिया है, तो यह सारे के सारे plus हो जाएगे, और 2, तो अंदर भी सारे के सारे 2 से multiply हो जाएगे, तो यह में लेगा है, 2 A square plus 2 B square plus 2 C square, सबके सबके sign change हो जाएगे, और 2 सबके साथ multiply हो जाएगा, तो minus 2 B C, minus 2 C A, minus 2 A B, अब देखिए, यहाँ पर इसको जैसे हमने पिछले स्टेफ में ब्रेक किया था, बैसे ही ब्रेक करना है, इसको लिखेंगे हम A square plus A square, B को लिखेंगे, 2 B square को लिखेंगे, B square plus B square, C square को लिखेंगे, 2 C square को C square plus 2 C square, और यह एजडिज रहेगा, अब हम क्या करेंगे, इन terms को इनके साथ इकठा करेंगे, इनके हिसाब से, तो सबसे पहले यह है, minus 2 B C, minus 2 B C, इसके साथ मैं B और C को इकठा करूँगा, क्योंकि यहाँ B C है, तो B और C, तो यहाँ पर लिख दिया मैंने B square plus C square, और ऐसे लिख दूँगा, plus, उसके बाद है C A, minus 2 C A, तो यहाँ पर कौन-कौन सी term कठी होंगी, C A, तो यहाँ से देखिए, यह C, यह A, तो C square plus A square, और एक term बची हमारी यह, minus 2 A B, minus 2 A B, और इसके साथ कौन-कौन सी term होंगी कठी, A और B, A बची हुई है, B बची हुई है, A और B, तो यहाँ लिख दिया मैंने A square plus B square, अब देखिए, यहाँ पर, B plus C minus 2 B C, यह है, B minus C whole square, इसको लिखेंगे हम, minus half, A plus B plus C, और यहाँ से, B minus C whole square, यहाँ से C minus A whole square, C minus A whole square, यह मिलेगा हमें, A minus B whole square, अब देखिए, हमें दिया किया है, पहले स्टर्म में, A, B and C are positive, तो इसका मतलब यह है, कि यह term सारी हमारी positive रहेगी, इसका मतलब, minus half into, एक positive term आएगी, फिर यहाँ क्या मिलेगा, हमें इस bracket के अंदर, B minus C, जो मर्जी term हो, जब square कर देंगे, तो वो positive ही मिलेगा, यहाँ पर भी किसी भी number का square कर देंगे, तो वो positive ही मिलेगा, यहाँ पर भी positive ही मिलेगा, मतलब, इस bracket के अंदर, सारे की सारे term हमें positive मिलेगी, और जब इनका sum करेंगे, वो भी positive मिलेगा, और into positive term हमें positive ही मिलेगी तो हमें मिलेगा minus half into positive term और minus half को positive term से हम multiply करेंगे तो minus half मतलब minus term मिलेगी हमें minus और यही हमने prove करना है कि यह determinant जो है उसकी value minus है तो friends यह था आग का वीडियो जिसमें हमने determinant के कुछ question solve किये मुझे पूरी उमीद है आपको question समझा गए होंगे आप इस वीडियो को like करें अपने friends के साथ share करें और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसी तरह की match के ओपर वीडियो देखने के लिए इस चैनल को subscribe करना न बोले अगर आपने ये वीडियो फेस्बुक पेज के ओपर देखी है तो हमारे फेस्बुक पेज को करें दो हमारे चैनल को